आवश्यक सूचना। और आवश्यक सूचना क्या है दोस्तों, SSC के लगातार जितने भी पेपर हो रहे हैं, आपने देखा होगा, भले ही आप सीजीएल के लिए योग्य अभी न हो, सीएचएसएल के लिए न हो, लेकिन अगर आप नज़रें बना करके रखते हैं तब भी आपने देखा है कि SSC में लगातार बदलाव देखने को मिल रहा है। जब से SSC का एग्जाम टीसीएस ने कराना शुरू किया है, लगातार परीक्षा के पैटर्न में हमें बदलाव देखने को मिल रहा है। जहां पहले सीजीएल के मेंस का जो है सिलेबस और पैटर्न चेंज किया गया, ठीक उसी प्रकार से अभी कुछ दिन पहले हमने आपको अवगत कराया कि सीएचएसएल के भी एग्जाम में मेंस का एक पैटर्न ऐड कर दिया गया है, यानी प्री और मेंस दोनों देना पड़ेगा बच्चों को। और अब जो होगा परीक्षा में आएगा असली मजा। और अगर आप चाहते हैं कि इस तरीके के देश के इतने बड़े एग्जाम का अगर आप हिस्सा बनना चाहते हैं, देश के बड़े पदों पर जाकर के अगर आप अपने माता-पिता को, अपने आप को, अपने दोस्तों को, अपने समाज को अगर गौरवान्वित महसूस करवाना चाहते हैं, तो आपको इस परीक्षा की तैयारी में आज से नहीं अभी से लग जाना चाहिए। और इसके लिए आपके लिए XEEED परिवार लेकर के आ रहा है SSC का new batch, SSC new offline batch. ध्यान देंगे, new offline batch, new offline batch. ठीक, कब से आ रहा है ये? तो ये आ रहा है तेरह दिसंबर से। ये कब से आ रहा है? तो ये आ रहा है दोस्तों तेरह दिसंबर से। और सबसे बढ़िया बात जानिए, ठंडी का समय है, ये बैच आपको दोपहर में एक बजे मिलेगा। ये बैच आपको दोपहर एक बजे से मिलेगा कर्नलगंज ब्रांच पे। कहां पे? कर्नलगंज ब्रांच पे। ठीक है, कर्नलगंज ब्रांच पे। ठीक, बताने की आवश्यकता नहीं है दोस्तों, बताने की आवश्यकता नहीं है। इस बैच में Math प्लस Reasoning जो कि बिल्कुल न्यू पैटर्न पे होगी, न्यू सिलेबस के अकॉर्डिंग होगी, ठीक है, न्यू पैटर्न के अकॉर्डिंग होगी, न्यू सिलेबस के अकॉर्डिंग होगी। इस न्यू पैटर्न पे Math और English की क्लास इस बैच में कुलदीप सर देने वाले हैं, कुलदीप सर देने वाले हैं। ठीक है, GS के लिए जो टीम आएगी उसमें अविनाश सर रहेंगे, अविनाश सर और उनकी पूरी टीम रहेगी। English की क्लास जो है इस बैच में वो देने वाले हैं आपको नितिन सर। यकीन माने आप जितनी भी संस्थाओं में आप डेमो ले चुके हैं या लेने जा रहे हैं, बिल्कुल फ्री होकर के आप डेमो लें, कोई समस्या नहीं है। लेकिन इस कक्षा में जब आप जुड़ेंगे तो आपको महसूस होगा कि हाँ, यही है हमारा वन स्टॉप सॉल्यूशन, यही संस्थान और यही बैच था जहां मैं जुड़ करके अपने सपनों को एक मंजिल तक पहुंचा सकता हूं। अगर आपने सपने देखे हैं तो आपको पूरा भी करना होगा। अगर आपको लगता है कि मैं सपने देख सकता हूं तो ध्यान रखिएगा, ये बहुत बड़ी और बहुत मशहूर कहावत है कि सर सपने वही पूरा करते हैं जो पहले उन्हें देखना चाहते हैं। जो सपने देखते हैं वो उन्हें पूरा भी कर लेते हैं। अगर आपने देखा है तो फिर आपको हार्डवर्क करना पड़ेगा, मेहनत करना पड़ेगा। टीसीएस का जो है यही रूल रहा है हमेशा से कि बहुत कड़ी मेहनत करनी पड़ेगी, बहुत छोटे-छोटे बातों को जो है ध्यान रखना पड़ेगा, बेसिक कॉन्सेप्ट सीखने पड़ेंगे, टेक्निक्स सीखनी पड़ेंगी और उनका इंप्लीमेंटेशन कैसे किया जाता है एग्जाम्स में वो आपको सीखना पड़ेगा। और मुझे ये बताने की आवश्यकता नहीं है कि ये जितने भी आप फैकल्टीज का नाम यहाँ पे देख रहे हैं स्क्रीन बोर्ड पे, ये सारे के सारी फैकल्टीज आपके साथ एकदम जुड़ करके बेसिक लेवल पे, ग्रास रूट लेवल पे जा करके आपको ये सारी चीजें सिखाते हैं कि क्या टेक्निक है, कैसे उसका यूज करना है, एग्जाम में जाएंगे तो क्या आपकी अप्रोच होनी चाहिए, स्ट्रैटेजी क्या होनी चाहिए नए नए एग्जाम्स को लेकर के, नए बदलते हुए पैटर्न्स को लेकर के। तो फटाफट से बिना किसी देरी के आप लोग जुड़ सकते हैं। नामांकन प्रारंभ हो चुका है इस बैच में, जुड़ जाइए और जल्दी से लेकर के अपनी सीट जो है यहां भी सुनिश्चित कराएं और अपने सिलेक्शन से जो है SSC में भी आप जल्दी से जल्दी एंट्री कर जाएं। ठीक है।